A very good evening everyone. My name is Pawan Sharma and friends, I welcome you all to my channel. और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे Intraday Stocks के लिए जो रहेंगे फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त और दिन रहेगा Friday. So let's talk about it. लेकिन आज का वीडियो शुरू करने से पहले एक कोट्स के बारे में आपको बताना चाहूँगा, जिसको लेकर आपको जो बहुत सारे क्वेरीज हैं, क्वेश्चंस होते हैं और आपके ना बहुत सारे जो है अपने आप से फ्रस्ट्रेशन होती है, जैसे मैं हूं या बाकी यूट्यूबर्स हैं, उनसे एक्सपेक्टेशन होती है, गुस्सा होता है, वो सब चीज़ों को आपको ये कोट जो है आपको थोड़ा सा शांत करेगा। कोट है, if stock market predictions were very easy then everyone in this market would be successful astrologer. पहली बात तो हम प्रिडिक्ट नहीं करते हैं, तो अगर प्रिडिक्ट नहीं करते तो हम कल ये नहीं बता सकते कि कल कौन सा स्टॉक भागेगा या नीचे गिरेगा। हम सिर्फ चार्ट्स के बेसिस पे उनको एनालाइज करते हैं और बेस्ट मूवमेंट के लिए उनको पिक करते हैं। अगर कोई स्टॉक हमारे अकॉर्डिंगली मूवमेंट नहीं दे रहा है तो हम उससे निकल जाएंगे, और अगर आपके अकॉर्डिंगली मूवमेंट दे रहा है तो हम उसमें बने रहेंगे। हमारा मोटिव जो होता है, मेरा जो मोटिव होता है, देखिए मैंने जो सीखा है मैं आपको वो बताता हूँ। मेरा जो मोटिव होता है वो होता है मार्केट में लॉस ना करना, पैसा अपने आप आ जाएगा। अगर आप लगातार मार्केट से लॉस को अपने आप को बचा के रखें लॉस से, तो प्रॉफिट अपने आप चल के आएगा। तो अगर कोई स्टॉक मेरे फेवर में नहीं चलता है तो मैं उससे निकल जाता हूं ऑन कॉस्ट या छोटा मोटा लॉस करा के, इसीलिए मुझे ज़्यादा लॉस नहीं होते। और यही चीज़ मैं आपको सिखाता हूं। तो अगर कोई स्टॉक आपके हाथ से चला गया है और वो आज का सबसे बड़ा हाई बन गया है, उसे डिमोटिवेट मत होइए, ये मत सोचिए कि आपका गलत है। आपने उस स्टॉक को नहीं पिक किया था एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के लिए, अगर वो आपकी ऑपोजिट डायरेक्शन में गया है तो you are not ready for it, तो better to exit and enjoy your day. आज बात करते हैं Nifty के बारे में। Nifty का जो आज फिर से, अब Nifty ना कंसोलिडेट कर रहा है। अगर आप देखेंगे Nifty 300 के अराउंड चल रहा है, और ये मैं आपको बता रहा हूं यहां पे, let me get my pen, आप यहां देखेंगे ग्लोबल मार्केट्स जो है अपनी ट्रेडिंग रेंज से बाहर आ रही हैं। अगर हम ग्लोबल मार्केट को देखते हैं तो वो ट्रेडिंग रेंज से बाहर आ रही है। अब मतलब एक रेंज में चल रही थी मार्केट्स और वो अब उसने पॉप आउट करना शुरू कर दिया है। और वो हमें यहां भी दिख रहा है कि जब मार्केट लगातार, अगर आप देख रहे हैं दो चार दिन से मार्केट 300 के अराउंड ही ट्रेड कर रहा है, 250 से लेके 350 के बीच में market up down up down चल रहा है। और ये जो ट्रेडिंग रेंज थी, अब बाकी जो मार्केट है वो ऊपर जा रही है, तो हमें ये लगता है कि हमारा मार्केट भी ब्रेकआउट देने वाला है। लेकिन ब्रेकआउट के साथ में जो है, मैं ये कह रहा हूं कि अपसाइड में ब्रेकआउट होने वाला है, लेकिन जो है आपके पास में जो दो लेवल्स बच जाते हैं, 250 का और 230 का, ये लेवल आपका सपोर्ट की तरह अब काम आएगा। ये क्रूशियल जो है लेवल्स हैं जिसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा। मतलब अगर ये लेवल्स अगर आपके निकल जाते हैं आपके हाथ से तो स्टॉक नीचे आएगा, अदरवाइज जो है पहला टारगेट हमारा 11400 होना चाहिए और 11500 तक आराम से आना चाहिए। This is my expectation from जो आज मैं चार्ट देख रहा हूं उनको लेकर। आज फिर से डीआई ने नेट सेल किया है 763 करोड़ का, एफआईआई ने बाय किया है 416 करोड़ का। चलिए बात करते हैं स्टॉक्स के बारे में। और गाइज अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके इसको सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सी वीडियोस हम आपके लिए बनाते हैं। ये वीडियो है इससे पहले की हैं वीडियोस, लाइक अगर आप यहाँ देखेंगे तो Nifty Analysis के हो गए हैं, वी वैप्स के लिए हो गए हैं, Nifty का इससे पहले का एनालिसिस है हमारे पास में, और बाकी स्टॉक्स हम आपके लिए जो है अभी जो रिसेंटली हम शुरू करने वाले हैं फॉर स्विंग ट्रेड्स ऑल्सो, क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि कुछ चीज़ों के लिए अभी फ्री होने में टाइम लगेगा, सो I am free. और क्या होता है ना, कोई भी स्टॉक के पीछे सिर्फ ये नहीं होता कि आपने बोला और फट से बता दिया कि ये ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, उसके पीछे रीजंस होते हैं। चेक करना पड़ता है कि ये स्टॉक अगर नीचे गिरेगा तो आपको लॉस भी हो सकता है, ऊपर जाएगा तो आपको प्रॉफिट होगा। So we need to understand, profit तो हमें नहीं पता, हमें जो बेसिक है वो लॉस को देखना है कि हमें मिनिमम लॉस हो। हमारे पास दो तरह के ट्रेड आते हैं, एक होते हैं पोटेंशियल ट्रेड और दूसरा था हाई पोटेंशियल। तो आपको हाई पोटेंशियल ट्रेड्स पे हम फोकस करते हैं, पोटेंशियल ट्रेड तो हर रोज मिलते ही रहते हैं। तो अगर आप जो हमें सब्सक्राइब करेंगे तो साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, so that whenever I will post any video you will get the updation about that. और अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना मत भूलिएगा, यही सपोर्ट जो है मैं आपसे चाहता हूं। बात करते हैं Chart Analysis के बारे में। उसके लिए जाते हैं हम पहले Nifty के चार्ट के ऊपर। तो Nifty के चार्ट को पहले मैं ले आता हूं वन डे के ऊपर। वन डे का चार्ट है हमारा, और चार्ट पर अगर आप देखेंगे तो पहले इसको बड़ा कर देता हूं थोड़ा सा। बैकग्राउंड मैंने चेक किया था ब्लैक अपने लिए कि मैं कुछ डिफरेंट हो सकता है कि मैं आपको और क्लियर दिखा सकूं, लेकिन आपका जो फीडबैक था कि ब्लैक में आपको ज़्यादा अच्छा नहीं दिखा, तो one second I am back with white. तो बात करते हैं यहाँ पे, जैसे मैं आपसे कह रहा हूँ बार बार कि स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है, अगर यहां से लेके यहां तक कंसोलिडेट करेगा और उसी रेंज में ट्रेड कर रहा है, तो ये होती है एक वर्ड्स को आप कंसोलिडेशन कहते हैं। आप देखेंगे मेरे मैक्सिमम स्टॉक इसी के बेस पे होते हैं। तो अगर आप जो हैं आपसे मेरे से मेरे से पूछते हैं Stocks Selection का, तो मैं आपको हमेशा ये बताता हूं कि जब स्टॉक जो है कंसोलिडेट करना शुरू कर देता है, एक ब्रेकआउट आता है, वो बता देता है कभी कभी कि ये ऊपर जाने वाला है, कभी कभी बता देता है नीचे जाने वाला है, तो हमें पहले पता चल जाता है। अगर आप टेक्निकल एनालिसिस या वॉल्यूम्स या काफी सारी चीजों को लेकर चलते हैं तो you will get to know. अभी जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि 250 का जो है, अब कैसे हमने बताया पता किया Nifty को मैंने पता किया कि ग्लोबल मार्केट अपनी रेंज से ब्रेकआउट दे रही है, फॉलिंग ब्रेकआउट। तो ऐसी कंडीशन में मैं ये मान के चलूंगा कि मैं अपना स्टॉप लॉस 250 पे या 240 पे लगा के Nifty का एक फ्यूचर बाय कर सकता हूं, और उसके लिए मुझे इसको यहां से एटलीस्ट 325 के ऊपर जाए या 350 के ऊपर जाए तो मैं ट्रेड वो लगा दूंगा। तो मेरा लॉस कितना रहेगा, 7500 के आसपास का मैं रिस्क लेके उसको बाय कर सकता हूं। तो ये होती है आपकी जो ट्रेडिंग एनालिसिस, उन्हीं के बेस पे आप ट्रेड लेते हैं। बात करें अगर BankNifty की, BankNifty देखिए, कल फिर से एजीआर का वो है, आइडिया का एजीआर, लेकिन I think वो फिर से तीन बजे होने वाला है, तो मार्केट हो सकता है आपका पूरा दिन रेंज बाउंड रहे और ये उसी रेंज पे है। अगर आप इस ट्रेंडिंग ट्रेंड लाइन को देखेंगे तो ट्रेंड लाइन लगातार उसी रेंज चल रही है और ये जो है आपके पास में बार बार मैं आपसे कह रहा हूं कि 22,300 इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस की तरह निकल के आ रहा है। यहां पे ट्राई किया, यहां पे ट्राई किया और यहां पे भी लगभग ऑलमोस्ट ट्राई किया था, but once again it has closed below 300। तो वो टारगेट आपका जो है 300 का अभी इंटैक्ट है। तो अगर वो नीचे गिरेगा तो अब आपके पास में 22,000 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आएगा। तो अगर इन दोनों में से कोई भी लेवल ब्रेक होता है तो BankNifty में आप ट्रेड ले सकते हैं। चलिए बात करते हैं कल के रिकैप्स के लिए। रिकैप के लिए मैं आपको 5 मिनट के चार्ट पे लेके जाता हूं, so that you can understand the charts in terms of intraday. चलिए ये है हमारे चार्ट्स में। uh, इसके लिए पहला है हमारा रेक लिमिटेड। रेक लिमिटेड में अगर आप बात करते हैं तो रेक लिमिटेड के लिए वी हैव here, तो देखिए मैं अब लेवल्स मुझे अभी याद नहीं है, लेकिन हाँ चलिए मैं निकाल लेता हूँ लेवल्स को। ये मेरे पास शीट है मेरा, मैं लेवल्स भी आपको बता दूंगा। तो अब इसमें रेक लिमिटेड में मैंने 110 का बाय बोला था, तो 110 तो हमारा यहाँ आएगा, ठीक है। लेकिन जो है स्टॉक ओपन होने के बाद में स्टॉक ने यहाँ पे कंसोलिडेट किया है, मतलब ये नीचे की तरफ गिरेगा तो आपको यहां भी आप ले सकते हैं, ठीक है। तो मुझे यहां से आपका एंट्री होना चाहिए, ये आपका एंट्री बनेगा, राइट। तो आपका एंट्री यहां पे बाय की तरफ, सॉरी सेल की तरफ बनेगा। तो फ्रॉम 109 टू 107.5 तक बनेगा। उसके बाद स्टॉक, क्योंकि आप जो है मूवमेंट होगा ऊपर की तरफ हमारा गया नहीं, क्योंकि 110 पे यहाँ पे आया था, और जो है रेक लिमिटेड में 107 का हमारे पास में ना नीचे आया ना ऊपर गया। तो I would say no trade for today, ठीक है, इन रेक लिमिटेड। अगला है हमारा एमएनएम का। एमएनएम पे कंसोलिडेशन हुआ, ठीक है। कंसोलिडेशन के बाद में स्टॉक ऊपर गया, उसके बाद में स्टॉक क्या है, एक रेंज पकड़ लिया। और अगर स्टॉक रेंज पकड़ लेता है, मैंने आपको कहता हूं 45 मिनट तक, तो आप एग्जिट कर जाएंगे। तो आपने जो है एंट्री किया होगा लगभग I would say 640 पे, और आपका जो एग्जिट हुआ होगा 641 या 640 के आसपास में, विच मींस ऑन कॉस्ट आपका एग्जिट हो गया है महिंद्रा महिंद्रा में। सो ये मैं कहूंगा कि उसके बाद में we did not get any trade on the buying side. हाँ, 30 पे आने के बाद में वो सेल हुआ था, लेकिन 30 पर रुका नहीं कुछ देर के लिए भी। तो अगर आप ये कहेंगे कि आपको एंट्री यहाँ मिल जाता तो बढ़िया रहता, तो देखिए उसके लिए फिर मैं आपको बार बार कहता हूँ कि चार्ट ट्रेडिंग को करना शुरू कर दीजिए ताकि ये एंट्रीज आपको लाइव मार्केट में दिखाई देना शुरू हो जाएंगी। तो ये हमारा ट्रेड रहा जो है महिंद्रा एंड महिंद्रा में, I would say out on cost. अगर आपने उसको वेट किया है 45 मिनट के बाद में एंट्री लेने के बाद में और आपका स्टॉप लॉस हिट करवाया है, तो प्लीज वीडियोस को सुनना शुरू कीजिए पुरानी वाली को। मैं बार बार आपसे कहता हूँ 45 मिनट को उसके बाद में स्टॉक कहीं भी चला जाएगा। बड़ी इंटरेस्टिंग एक चीज मैं आपको दिखाऊंगा थोड़ी देर में। अगला है हमारा एमएनएम का। एमएनएम में देखिए स्टॉक ने यहाँ ओपन किया, स्टॉक ने फिर कंसोलिडेट किया, उसके बाद हमारा 132.70 के आसपास हमारा आया और फिर स्टॉक ने क्या किया, 45 मिनट तक वहीं पर ट्रेड करता रहा। तो जब स्टॉक 45 मिनट तक एक ही रेंज में ट्रेड करता है तो मैं आपसे बार बार कहता हूं कि आप उसको यहां पे एग्जिट कर लेंगे। तो which means almost on cost हमारा एमएनएम फाइनेंस में भी रहा, ठीक है। और ये हो गया हमारे पास में। फिर हमारे पास में है वोल्टास। वोल्टास का हमारे पास में यहां पे कंसोलिडेट किया स्टॉक ने, उसके बाद नीचे गिरा, उसके बाद में स्टॉक इसी रेंज में काफी लंबे टाइम तक रहा, विच मींस 617 से लेके 608 के बीच में आपका जो है ट्रेड होना चाहिए था, लेकिन हमें जो है 600 का हमारा लेवल नहीं अचीव हुआ और 610 का जो हमारा लेवल था वो तो यहां पे जाके आपको मिला, ठीक है। तो अगर आपने बाय किया होगा तो फिर आपको ये प्रॉफिट हुआ है ऑन द बाय साइड, ठीक है। तो ये है आपका वोल्टास के अंदर, राइट। तो ये आपका वोल्टास आ गया। अगर बात करते हैं कल के स्टॉक्स के लिए, लेकिन उससे पहले मैं एक चीज दिखाना चाहूंगा। कल का स्टॉक आपको वीडियो 30 सेकंड बढ़ जाएगा तो उसमें आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा प्लीज। आज का जो स्टॉक ये था हमारा, ये Nifty का चार्ट है 5 मिनट का। Nifty देखिए, यहां पे मैंने आपको एक बात बोला था, आपको दिखाता हूं मैं क्या बोला था मैंने। मैंने आपसे कहा था I am not getting any clear move as index isn't moving, only stock specific movement is happening. Auto sector जो है हमारा वो भी काफी वीक जो ओपन हुआ था उसके बाद में ग्रो किया, तो सिर्फ स्टॉक स्पेसिफिक मूवमेंट था जिसमें से स्टॉक्स वो थे जिसका जो रिजल्ट बुरा आया था उसके बाद भी राइज कर गए हैं। तो दीज अनएक्सपेक्टेड मूवमेंट्स के लिए कोई भी रेडी नहीं होता, only F I and D I knows about them. उसके बाद देखिए आप यहां से लेके और 12 बजे तक अगर स्टॉक एक मूवमेंट में है तो आप ट्रेड करेंगे कब?
उसके बाद आपको ये पता है कि एक नीचे इतना बड़ा मूवमेंट आएगा, उसके बाद फिर राइज कर गया। तो इतना वॉलेटाइल मार्केट को थोड़ा सा बचा के रखिए अपने आप को, ठीक है। सो ऑलवेज कीप इन माइंड कि रैंडम एंट्री से थोड़ा सा अपने आप को बचाइएगा। चलिए अगला स्टॉक करते हैं, इसको मैं थर्टी मिनट के चार्ट पे लेके आता हूं। अब इंट्राडे स्टॉक्स की बात करते हैं। ये हमारा चोला फाइनेंस है, ठीक है। चोला फाइनेंस में देखेंगे, ये देखिए अब मैंने क्यों पिक किया है, एक ये है हमारे पास में और एक यहां बनेगा, और अगर यहां से आगे देखेंगे तो ये एक बड़ी मूवमेंट है। इसने इसको ऑलरेडी ब्रेकआउट कर दिया है 222 से लेकर 225 के बीच में। तो अगर चोला फाइनेंस को वापस ब्रेक करता है तो एक काफी बड़ी फॉल आ सकती है, और इसको राइज करना तो यहीं से राइज करना, यहीं से उसके ऊपर जाना है। इसीलिए मैंने जो है चोला फाइनेंस को पिक किया है। तो देखिए जैसे मैं कहता हूं कि स्टॉक्स को एक दिन से नहीं, काफी लंबे टाइम तक आप उसको चेक करना पड़ता है। अगला स्टॉक है हमारा क्यूमिन्स इंडिया का। क्यूमिन्स इंडिया को मैंने पिक किया है इस बड़े कैंडल की वजह से कि इस बड़े कैंडल पे क्या हुआ है कि यहां से लेके और यहां तक मूवमेंट हुआ है। उसके बाद में स्टॉक ने होल्ड करना शुरू कर दिया अपने रेंज को। तो अगर ये नीचे आना होगा तो ये नीचे आएगा 425 तक या 430 तक, और अगर ऊपर जाता है तो 450 को वापस टच करेगा। तो दोनों तरफ हमारे लिए ठीक ठाक मूवमेंट निकल के आएगा इन क्यूमिन्स इंडिया, इसीलिए मैंने इसको पिक किया है। बात करते हैं श्रीराम ट्रांसपोर्ट की। ओके, श्रीराम ट्रांसपोर्ट में देखिए पॉइंट नंबर वन और पॉइंट नंबर टू, आप देख रहे हैं ये मूवमेंट है जो मैंने कैप्चर किया। अगर इससे ऊपर भागेगा तो श्रीराम ट्रांसपोर्ट आराम से 725 से लेकर 730 तक ऊपर जा सकता है। That's my expectation from it, ठीक है। अब मैंने इसको बाय के लिए पिक किया है, हो सकता है कल नीचे गिरना शुरू हो जाए। तो आपको सिर्फ ये सोचना है कि देखिए ये स्टॉक आपको अगर बाय के लिए लिया तो उसको फोकस वहीं करना है। Don't change your statement after that. S B I life, S B I life को मैंने पिक किया है इस ट्रेंड लाइन की वजह से। अगर ये ट्रेंड लाइन जो है मेरा ब्रेक हो जाता है तो मुझे एक बड़ा फॉल आएगा, और अगर ट्रेंड लाइन मेरा ऊपर की तरफ भागता है ब्रेक करके तो मुझे जो है एक अच्छी मूवमेंट मिलेगी ऑन द अपसाइड, राइट। तो ये था हमारा जो है स्टॉक्स का Chart Analysis. अब बात करते हैं उनके लेवल्स के लिए। और गाइज अगर आपको लाइव सपोर्ट चाहिए हमसे तो आपको मुझे ज्वाइन करना पड़ेगा मेरे टेलीग्राम चैप्टर को, जो टेलीग्राम पे, वहां पे हम आपको लाइव सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। लेकिन ये बात याद रखिएगा, there is nothing hundred percent in stock market. तो अगर आप ये एक्सपेक्टेशन लेके मार्केट में आते हैं कि 100% आपका सब कुछ सही होगा तो आप गलत एक्सपेक्टेशन लेके आएंगे। चाहे मैं हूं चाहे कोई भी हो, 100% कोई भी डिलीवर नहीं कर सकता। आज हमारे स्टॉक्स में क्या हुआ, एक में स्टॉप लॉस हिट हुआ, एक ऑन कॉस्ट एग्जिट हुए, और बाकी में एक में हमने थोड़ा सा प्रॉफिट निकाला। तो overall we are on zero today, which is a good trading setup.
अगर कुछ नहीं लगा कोई बात नहीं, कुछ गया तो नहीं अपनी जेब से। वही फोकस होना चाहिए आपका। हम जो सोचते हैं, हमारा दिमाग चलता कि प्रॉफिट आना चाहिए, प्रॉफिट प्रॉफिट आएगा, लेकिन उसके लिए कम से कम थोड़ा सा जो है अपना लॉसेस बचाना शुरू कीजिए। प्रॉफिट उसके बाद जितना आता है वो सब आपका है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं लेवल्स के बारे में। हम बाय करेंगे चोला फाइनेंस को 222 के ऊपर, पहला टारगेट रहेगा 229, 231 का सेकंड टारगेट रहेगा। सेल करेंगे 223 के नीचे, फर्स्ट टारगेट 221, सेकंड टारगेट 219 का रहेगा। और गाइज ये जैसे मैं आपको बार बार कहता हूं कि लॉसेस कम कीजिए, लॉसेस कम कीजिए, प्रॉफिट अपने आप आएगा। प्लीज ट्रस्ट मी, ये छोटी चीज नहीं है। हमें क्या लगता है कि बड़े प्रॉफिट को चेज करते हैं। एक बात सोचिए, अगर आप एक रैबिट को चेज करेंगे, ठीक है, इधर भी और उधर भी, तो आप किसको पकड़ेंगे? अगर आपने एक फोकस कर लिया कि आप एक रैबिट को चेज करेंगे तो शायद हमारा जो है, अब आपने क्या किया, आप उधर भी जाना चाह रहे हैं, उधर से प्रॉफिट निकालेंगे, उधर से प्रॉफिट निकालेंगे, लेकिन यहाँ पे हम क्या करते हैं स्टॉक मार्केट में, चेजिंग द टू रैबिट्स। हमेशा हम दो तीन रैबिट्स को चेज करने की कोशिश करते हैं एक साथ में। अरे पहले जो आपके सामने दिख रहा है पहले उसको चेज कीजिए, मतलब अपना जो सेव कीजिए, एनर्जी सेव कीजिए, राइट। आपको पता है टाइगर क्या करता है? टाइगर एक जो है हमारा वर्ल्ड का फास्टेस्ट एनिमल है, लेकिन आपको पता है टाइगर अपनी फास्टेस्ट स्पीड कुछ सेकंड के लिए मेंटेन करता है कि उसका हार्ट बीट इतना बढ़ जाएगा कि वो कोलैप्स कर देगा अगर वो अपनी फुल स्पीड पे चलेगा। तो वो लास्ट मोमेंट तक अपनी स्पीड को बचाता है कि मुझे चेज करने के लिए। जब उसको लगता है कि उसका जो है टारगेट उसके आसपास में है, then he will increase speed. तो वो चीज़ आप भी याद रखिए। तो आप अपने आप को पहले सेफ रखिए, लेकिन जब आपको लग रहा है कि ये स्टॉक आपका हाई पोटेंशियल स्टॉक है तब उसको पिक कीजिएगा। क्यूमिन्स इंडिया को हम बाय करेंगे 441 के ऊपर, 445 का फर्स्ट टारगेट, 450 का सेकंड टारगेट रहेगा। क्यूमिन्स इंडिया को सेल करेंगे 433 के नीचे, पहला टारगेट रहेगा 429, सेकंड टारगेट रहेगा 425 का। श्रीराम ट्रांसपोर्ट को बाय करेंगे 710, first target 717, second target 724। We are going to sell below 695, first target 687, second target 680. And to join our uh, Telegram, you, I, either you can search for our Telegram name or the dis, uh, link is in the description box. SBI Life, we're going to buy about six eight sixty-eight, first target 876, second target 885. We're going to sell below 855, first target 847, second target 840 का रहेगा. Nifty, we're going to buy about 10,350, first target 11,400, sorry 11,350, first target 11,400, 11,430 का सेकंड टारगेट रहेगा. We're going to sell below 11,260, first target 11,200, second target 11,170 का रहेगा. In Bank Nifty we're going to buy once again about 22,300, उसके ऊपर होगा तभी हम बाय करेंगे. First target 22,500, second target 22,600 का रहेगा. सेल करेंगे 22,100 के नीचे, फर्स्ट टारगेट रहेगा 21,900, सेकंड टारगेट 21,700 का रहेगा.
और guys, a standard disclaimer that all these videos which I create for you are for your education purposes. If in case you are taking a trade on my recommendation, do, then do consult with your financial advisors. जितने भी आपके क्वेश्चन है, क्वेरीज हैं, कमेंट बॉक्स में लिखिए, I will be happy to answer all of them. और कुछ लिंक्स अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जिनको आप यूज कर सकते हैं। And for that go there and don't forget to like before you leave. That's all about guys. I'll see you into my next video. Have a nice day. Take care.